आज हम बात कर रहे हैं कि हाथ का अंगूठा देखकर कैसे भविष्य की दिशा और दसा तै की जा सकती है पड़ी जी हाथ के अंगूठे की आकार को देखकर के व्यक्ति के स्वभाव के बारे में कैसे जाना जा सकता है अगर अंगूठा आपका लंबा है तो व्यक्ति बहुत ज्यादा बुद्धिमान होता है लंबे अंगूठे का मतलब हाथ में आदमी को बुद्धिमान बना देता है पैरों का लंबा अंगूठा मूर्खता पैदा करता है जिन लोगों का अंगूठा लंबा होता है ऐसे लोग अपना इन्फ्लूएंस अपना प्रभाव और अपना क्षेत्र बनाए रखना चाहते हैं जो सम कोड का अंगूठा है जो इस उंगली के साथ 90 डिग्री बनाता है ये व्यक्ति को कलाकार और भावुक बनाता है ऐसे लोग आर्टिस्ट होते हैं बड़े इमोशनल होते हैं ऐसे लोगों के अंदर क्रियेटिविटी की स्रिजन करने की अद्भुद छमता होती है जिन लोगों का अंगूठा 90 डिग्री से जादा चला गया यानि नीचे वाला हिस्सा यहां आ गया यानि ये काफी चोड़ा बड़ा हो गया तो ऐसे अंगूठे वाले लोग दैवी होते हैं डिवाइन होते हैं ऐसे लोग सेल्फ कंट्रोल के आत्म नियंत्रन के और बुद्धिमानी के प्रतीक होते हैं जिन लोगों का अंगूठा छोटा होता है या उपर से गोल होता है उपर से सुन्दर नहीं होता ऐसे लोग क्रोधी और सनकी होते हैं ऐसे अंगूठे वाले लोग जिनका अंगूठा छोटा है और उपर से मोटा है ऐसे लोग कभी कभी अपरादी भी हो जाते हैं जिनका अंगूठा छोटा और मोटा है ऐसे लोग अपने क्रोध और अपने वाड़ी पर हमेशा नियंत्रन बनाए रखें क्योंकि आपका क्रोध आपकी वाड़ी आपको मुश्किल में डाल सकती है अब वक्त है ऐसा क्यों जानने का पड़ी जी कहा जाता है कि नीले रंग के गणेश जी की पूजा नहीं करनी चाहिए सामाने स्थितियों में ऐसा क्यों ऐसा क्यों कहा जाता है कि नीले रंग के गणेश जी की पूजा सामाने तह नहीं करनी चाहिए देखिए जब आप भगवान गणेश की मूर्ती लाते हैं तो सबसे बढ़िया होगा आप पीले रंग की मूर्ती या लाल रंग की मूर्ती ले आएं और उसकी पूजा करें नीले रंग के गणपती विशेश गणपती हैं इनको उच्छिष्ट गणपती कहा जाता है और विशेश इस्थितियों में उच्छिष्ट गणपती की पूजा होती है वो तंत्र की पूजा है सामान्य इस्थितियों में नहीं करनी चाहिए तो जब तक किसी गुरू की गाइडलाइन ना हो या जब तक आप तंत्र से परिचित ना हो तब तक उच्छिष्ट गणपती की यानी नीले रंग के गणपती की पूजा ना करें